भरवा मिर्च का नाम सुनते ही मुंह में पानी आता है दोस्तों। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, चाहे पराठा के साथ खाएं, रोटी के साथ, चावल के साथ या नान के साथ, आप चाहे जैसे भी खाएं। और इसको बनाना बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए हमने ले लिया है एक चम्मच कलौंजी, एक चम्मच जीरा और एक दो चम्मच के करीब हमने यहाँ पर धनिया ले ली है खड़ी वाली। और यहाँ पर हम सौंफ भी ऐड करेंगे, एक चम्मच के करीब सौंफ डालेंगे और एक चम्मच हम मेथी दाना डालेंगे और इसको हम खूब अच्छे से भून लेंगे। बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हमें भूनना है, तेज़ गैस पे नहीं भूनना है, क्योंकि ये मसाले बहुत ही जल्दी जल जाते हैं, इसलिए हम बहुत ही आराम से इसको भूनेंगे हल्के फ्लेम पे। भूनने के बाद हम इन मसालों को ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसको मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। ये हम स्टफिंग बना रहे हैं जो कि मिर्च के अंदर भरेंगे और इसके बाद हम इसमें प्याज भी डालेंगे। पहले हम इसको ऐसे ही पीसेंगे, प्याज के साथ अगर हम पीसेंगे तो ये महीन नहीं होगा। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पर चार प्याज ले लिए हैं। लहसुन भी आप ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर लहसुन का इस्तेमाल नहीं किया है। आपके पास लहसुन हो तो आप लहसुन भी डाल सकते हैं। और इसको हम पीस लेंगे। यहाँ पर हमने खटाई भी ली है, हमने चार से पाँच कली खटाई पानी में भिगो कर रख दी थी, तो ये भीग चुकी है। लगभग बीस मिनट पहले हमने ये खटाई भिगोई थी, तो ये खटाई हमारी भीग चुकी है। चार कलियां हैं, तो हम इसी में डाल करके खटाई को भी पीस लेंगे, ताकि हमारा जो मिर्च बनेगा, ये मसाला जो बनकर तैयार हो रहा है, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा, खट्टा खट्टा सा लगेगा और खाने में बहुत अच्छा लगेगा। तो देख सकते हैं हमने इसको भी पीस लिया है, सारी चीज़ें हमने एक साथ ही पीस ली है। और अब हम इसको किसी बर्तन में निकाल लेंगे। निकालने के बाद अभी हम इसमें कुछ और भी चीज़ें हैं जो कि मिक्स करेंगे, जैसे कि अभी हमने इसमें हल्दी नहीं डाली है, हल्दी भी डालना है, अभी नमक नहीं डाला है। तो इसमें हम सबसे पहले एक चम्मच हल्दी डालेंगे और स्वादानुसार हम इसमें नमक डालेंगे। यहाँ पर हम लाल मिर्ची का उपयोग नहीं करेंगे, लाल मिर्च हम बिल्कुल नहीं डालेंगे, क्योंकि ये मिर्च हमारी ऐसे भी कड़वी होती है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप लाल मिर्ची भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ हल्दी और नमक ही डाला है और हमने दो चम्मच के करीब यहाँ पर सरसों का तेल इसी मसाले में ही मिला लिया है और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे। तब तक हम अपने जो मिर्च है उसको साफ़ कर लेते हैं। तो ये आधा किलो के करीब मिर्च है हमारी, इसको हमने धुल लिया है, अच्छे से साफ़ भी कर लिया है, पानी इसका सारा निचुड़ गया है। और अब हम इसमें मसाले भरेंगे। तो सबसे पहले हम चाकू से इसमें कट लगाएंगे। आप चाहें तो इसका डंठल हटा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर डंठल नहीं हटाएंगे, डंठल के साथ ही हम इसको बनाएंगे, क्योंकि हम डंठल के साथ ही इसको बनाते हैं। आप चाहें तो ये डंठल हटा सकते हैं। बीच में आपको चीरा लगाना है और चीरा लगाने के बाद इसका जो मुंह होता है खुल जाएगा और आप इसी के अंदर अपने मसाले भर दीजिए। जो मसाले आपने तैयार किए हैं वही मसाले इसके अंदर भर लीजिए। एक एक करके आप जितने भी मिर्च हैं सारी मिर्च के अंदर मसाले भरिए।
आप इसको दाल के साथ, चावल के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ, पराठे के साथ, चाहे जैसे खाएं, आपको ये बहुत स्वादिष्ट लगेंगे। आप इसको एक दिन बना लीजिए और फ्रिज में रख दीजिए, पंद्रह से बीस दिनों तक ये चलते हैं, ख़राब बिल्कुल नहीं होते हैं और बच्चे बड़े सभी इसको पसंद करते हैं। तो इसी क्रम से आप बना सकते हैं। एक एक करके हम जितने भी हमारे मिर्च हैं हम सबको भर के रेडी कर लेंगे और इसको हम अभी पकाएंगे। तो लगभग हमारी जो मिर्ची है सारी भरकर रेडी हो चुकी है, तैयार है। और अब हम गैस की तरफ चलेंगे। गैस को हम ऑन करेंगे। गैस पे हम कढ़ाई रखेंगे। आप चाहें तो फ्राई पैन में भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में हम दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब हमारा गर्म हो जाएगा तब हम एक एक करके सारी मिर्च डाल देंगे इसी में और ऊपर से हम ढक्कन लगा देंगे। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करिए। आप लोग लाइक करते हैं तो मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो आप लोग देख सकते हैं कि मिर्च को मैंने दोबारा से चला दिया है और फिर से इस पर हम ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाकर अभी हम पाँच से दस मिनट के लिए इसको और पकाएंगे और दस मिनट के बाद हम ढक्कन हटाएंगे तो देखेंगे कि हमारी जो मिर्च है वो पक कर रेडी हो चुकी है। भरवा मिर्च हमारी तैयार है और गैस को हम बंद कर देंगे। थोड़ी देर इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसको दूसरे बर्तन में निकालेंगे। आप लोग देख सकते हैं कि कितने बढ़िया हमारे मिर्च बनकर तैयार हुए हैं और इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। आप इसको फ्रिज में रखिए, आराम से रखिए, पंद्रह दिनों तक ये ख़राब नहीं होंगे। आप पंद्रह से बीस दिन तक इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपका कुछ भी बनाने का मन ना हो तो आप पराठा बना लीजिए और मिर्च ले लीजिए, आप खाइए, आपका पेट भर जाएगा और आपको बहुत ही स्वादिष्ट भी लगेगा। तो देख सकते हैं कि ये हमारे भरवा मिर्च बनकर तैयार हैं। इसी तरह से आप बनाइए, इसको बनाना बहुत आसान है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।